नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities. मैं हूं आपके साथ सौरभ राय। नीतीश कुमार ने दिल्ली में अपने सभी सांसदों से मुलाकात की है। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव नज़दीक है, ऐसे में सभी सांसद परेशान हैं कि उन्हें Ticket मिलेगा या नहीं। लेकिन नीतीश कुमार ने अपने सभी 16 लोकसभा सांसदों को सख्त आदेश दिया है कि सभी लोग अपने अपने लोकसभा क्षेत्र में रहें। आपको बता दें कि 2019 में नीतीश कुमार यानी कि JDU में एनडीए के साथ ही चुनाव लड़ी थी और उस वक्त एनडीए के अंदर बीजेपी, JDU और चिराग पासवान की पार्टी लोजपा थी, यानी कि उस वक्त रामविलास पासवान भी थे। लेकिन आज के समय में एनडीए का कुनबा काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है। एनडीए के अंदर, अब बिहार एनडीए के अंदर उपेंद्र कुशवाहा भी हैं, रामविलास पासवान की जो पार्टी चिराग पासवान जो आगे बढ़ा रहे हैं उनकी भी पार्टी है, पशुपति कुमार पारस भी हैं, फिर उसके अलावा जीतन राम मांझी भी हैं और चर्चा यह है कि मुकेश सहनी भी एनडीए में आ सकते हैं। लेकिन नीतीश कुमार ने अपने सभी सांसदों को सख्त आदेश दिया है और सभी लोगों को एक तरीके से कह सकते हैं कि कंफर्मेशन दे दिया है कि सभी लोग लोकसभा क्षेत्र में रहें, सभी लोगों को चुनाव लड़ाया जा सकता है। लेकिन नीतीश कुमार कुछ सांसदों का Ticket भी काट सकते हैं। जो हमारे सूत्र हैं ये बता रहे हैं कि नीतीश कुमार दो चार सांसदों की Ticket काट सकते हैं, उनके जगह पे नए उम्मीदवार भी उतारे जा सकते हैं। लेकिन अभी तक कोई भी सांसद खुल करके कुछ बोले नहीं हैं, सभी सांसद बिल्कुल चुप हैं और सभी सांसदों ने कहा है कि उन्हें नीतीश कुमार से आशीर्वाद मिल गया है। लेकिन क्या नीतीश कुमार कुछ सांसदों का Ticket काटने जा रहे हैं? क्या नीतीश कुमार 2019 में जितने सीटों पे चुनाव लड़े थे और क्या 2024 में भी क्या उनके सभी सांसद चुनाव लड़ने जा रहे हैं? आपको बता दें कि 2019 में नीतीश कुमार बिहार में 17 लोकसभा सीटों के ऊपर चुनाव लड़े थे और उन्हें 16 सीटों पे जीत मिली थी, किशनगंज में उन्हें हार मिली, मिली थी। लेकिन क्या नीतीश कुमार को JDU को 16 के 16 सांसद उतारने के लिए एनडीए में सीट मिल जाएगा? क्योंकि अब एनडीए का कुनबा बड़ा है। लेकिन कुछ ऐसे सीट हैं नीतीश कुमार की पार्टी JDU की जहां से कुछ सांसदों का Ticket काटा जा सकता है और कुछ सीट एनडीए के दूसरे दलों को भी मिल सकता है। लेकिन क्या नीतीश कुमार इसके लिए अपने सभी सांसदों को तैयार कर दिए हैं कि अगर Ticket कटेगा तो उन्हें पार्टी के साथ मजबूती के साथ खड़े रह करके चुनाव जिताना है, एनडीए को जिताना है? क्या नीतीश कुमार के 16 सांसद चुनावी क्षेत्र में फिर से उतरेंगे या कुछ का Ticket कटेगा? आपको बता दें कि नीतीश कुमार कुछ सांसदों का 2 से 3 या 4 सांसद भी हो सकते हैं जिनका Ticket कटेगा इस बार। आपको बता दें कि नीतीश कुमार 2019 में नरेंद्र मोदी के साथ चुनाव लड़े थे, लेकिन फिर 2022 में उन्होंने बीजेपी का साथ छोड़ करके महागठबंधन में चला गया था और फिर वहां पे बीजेपी के साथ नीतीश कुमार बिल्कुल दोनों के बीच में दूरियां हो गई थी, वहां पे आरजेडी के साथ नज़दीक हो गए थे, लेकिन फिर से नीतीश कुमार बीजेपी के साथ आ गए हैं और बीजेपी के साथ मिलकर के ही वो लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। क्योंकि नीतीश कुमार ने अब साफ साफ कहा है कि अब वो बीजेपी के साथ ही रहेंगे, अब एनडीए में ही रहेंगे, अब इधर उधर नहीं जाएंगे। लेकिन जो उनके सांसद हैं, 16 लोकसभा सांसद हैं, क्या सभी सांसद चुनावी मैदान में उतरने जा रहे हैं? क्योंकि कुछ ऐसे भी सीट हैं जो बीजेपी या कह सकते हैं कि दूसरे जो सहयोगी दल हैं, जीतन राम मांझी हों या फिर उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी हो या फिर चिराग पासवान, पशुपति कुमार पारस, क्या ये सारे लोगों के बीच भी कुछ नीतीश कुमार की सीटें बढ़ सकती है? क्योंकि कहा जा रहा है कि गया से जीतन राम मांझी अपने बेटे को या खुद वो चुनाव लड़ाना चाहते हैं और इसके लिए करीब करीब बीजेपी ने सहमति भी दे दी है जीतन राम मांझी को। लेकिन नीतीश कुमार क्या अपने सभी 16 सांसदों का टिकट बचा पाएंगे? नीतीश कुमार ने सभी सांसदों को ये, ये कह सकते हैं कि उन्हें मनोबल तो बढ़ाया है कि किसी का टिकट नहीं कटेगा, लेकिन कुछ जानकारी ऐसी मिली है कि 2 से 4 सांसदों का टिकट कट सकता है और इसमें 2-4 सांसद में कौन होंगे ये कहना अभी ए, सही नहीं होगा, क्योंकि अभी सीटों का जो कह सकते हैं समीकरण है इसके ऊपर बातचीत चल रही है। अभी किसी भी दल को लेकर के और इस गठबंधन में सीट फाइनल नहीं हुआ है कि कौन सी पार्टी कितने सीटों पे चुनाव लड़ेगी। लेकिन कह सकते हैं कि नीतीश कुमार जब एनडीए में आए हैं तो एनडीए में आने से पहले ही नीतीश कुमार बीजेपी के साथ सब कुछ फाइनल कर चुके हैं कि कौन दल कितने सीटों पे चुनाव लड़ेगा। यानी मतलब चिराग पासवान, उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के तो फाइनल कुछ नहीं हुई होगी, लेकिन नीतीश कुमार अपना फाइनल कर चुके हैं कि उन्हें कितने सीटों पे चुनाव लड़ना है। और आपको बता दें कि नीतीश कुमार के जो सांसद हैं, यानी कि 16 लोकसभा सांसद हैं, वो मूड बनाए हुए हैं, लेकिन अभी सब कुछ साफ नहीं हुआ है। यानी कि कुछ सांसदों का टिकट भी कट सकता है, कुछ सांसदों का फेरबदल भी हो सकता है और कुछ नए उम्मीदवार भी आ सकते हैं JDU में। लेकिन नीतीश कुमार ने अपने सभी सांसदों का दिल्ली में जिस तरीके से क्लास लिया है, कह सकते हैं कि सभी सांसदों से करीब 10 मिनट तक मुलाकात के, एक एक करके मुलाकात किए हैं और वहाँ पे Lalan Singh भी मौजूद थे, जो कह सकते हैं कि JDU के एक बड़े नेता, पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष थे लेकिन हाल ही में उन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद छोड़ दिया है। वो मुंगेर से लोकसभा के सांसद हैं और वो भी मौजूद थे। और जो कह सकते हैं कि कुछ लोगों की आशंका है, कुछ लोगों को धड़कनें तेज हो गई है कि किसका टिकट कटेगा, किसका बचेगा। कुछ ऐसे नाम हैं जिनका टिकट भी लगभग नीतीश कुमार फाइनल कर चुके हैं और कहा जा रहा है कि चाहे एनडीए में कितना भी बड़ा कुनबा क्यों न हो, नीतीश कुमार अपने कुछ सांसदों का टिकट बचा भी ले सकते हैं, क्योंकि 16 लोकसभा सांसद उनके पास हैं और वो अपने कुछ पुराने सांसदों को ही चुनावी मैदान में उतारेंगे, लेकिन कुछ नए चेहरे भी हो सकते हैं। और इस इसमें कौन-कौन नए चेहरे होंगे, कौन-कौन नए नाम होंगे, ये कुछ दिन में साफ हो जाएगी। और एनडीए में भी सीट शेयरिंग के ऊपर लगभग थोड़ी बहुत बातचीत आगे बढ़ चुकी है। अब देखना ये होगा कि कब तक सीट शेयरिंग के ऊपर सब कुछ फाइनल हो जाएगा। आपको बता दें कि दिल्ली में नीतीश कुमार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात कर ली है, अमित शाह से भी मुलाकात कर ली है। अमित शाह गृह मंत्री हैं, उनसे भी उनकी मुलाकात हो गई है और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी उनकी मुलाकात हुई है। यानी कि एनडीए के, बीजेपी के जितने प्रमुख नेता हैं दिल्ली में, जो केंद्रीय नेता हैं बिहार बीजेपी के, या कह सकते हैं कि जो उनकी जो शीर्ष नेतृत्व है, उन सारे नेताओं से नीतीश कुमार ने एक एक करके मुलाकात कर ली है। सभी नेताओं के आवास पे जाकर के मुलाकात की है और सभी नेताओं से करीब आधे घंटे तक मुलाकात हुई है। प्रधानमंत्री से भी कल नीतीश कुमार आधे घंटे तक मुलाकात किए, अमित शाह से भी आधे घंटे तक मुलाकात की और फिर जेपी नड्डा के पास भी पहुंचे। और दिल्ली में लाल कृष्ण आडवाणी से भी नीतीश कुमार की मुलाकात हुई। यानी कि नीतीश कुमार ये दिखा रहे हैं कि अब बीजेपी और JDU के बीच में सब कुछ सही हो गया है। नीतीश कुमार फिर से अब बीजेपी के साथ मजबूती से खड़े हैं। लेकिन अब देखना ये होगा कि नीतीश कुमार की पार्टी JDU को एनडीए में कितना सीट मिलता है, कौन-कौन से सांसदों की Ticket बचती है और कौन से सांसद की Ticket कटती है, देखना अहम होगा, क्योंकि अब लोकसभा चुनाव नज़दीक है। सभी नेता मुस्तैदी के साथ नीतीश कुमार को देख रहे हैं कि किन्हें फिर से लोकसभा चुनाव लड़ाया जाएगा या फिर किसी का Ticket भी कटेगा। दिल्ली से सौरभ लाल, live cities.